हे वाट्सप गाइस आप देख रहें MSD टेक्नोलोजी तो आज मैं आपको बताने वालों कि आप अपने लैप्टॉप से ही वाइफाई से होट्सपोट शेर कर सकते हैं मतलब समझ नहीं आ रहा है न अरी दिवा ये गड़ बड़े बाबा मतलब आप अपने लैप्टॉप में रते वाइफाई अनेबल है मतलब वाइपाई और आप वाइफाई और रखे ही आप हाट स्वाट यूज कर दिशें मतलब किसी और को वहीं वाला तो दोस्तों आप अपने लैप्टॉप से वाइफाइ से हॉट स्पॉट शेर करने के लिए सबसे पहले कंड्रोल पैनल पर जाएए कंड्रोल पैनल पर मेरा यहीं पर है और आपको यहां पर नेटवर्क एंड शेरिंग सेंडर पर जाना होगा और इसके बद यहां पर चेंज अडाप्टर सेटिंग और आपको यहां पर चेक कर लेना कि यहां पर इंथरनेट वाइफाई सब कुछ एनिवल है नहीं उसके बाद हैंपर जाए पर यहां पर आपको 5000 कर लेना है बैहां से कर रहा हूं ताकिक्ति कभी भी मैं जब भी हाट्स मे следies में पर एक बार कर रहा हूं कि आगए इसे issues नहीं हो रहे जैसा आप यहम पर कर सकते हैं वह सारे प्राब्लम फिक्स द Kyson की हैं तो मैं हमसे close कर रहा हूं और यह भी हटा रहा हूं उसके बाद आपको यहां से change advanced sharing settings पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद और आपको यहां पर Turn on Sharing as so anyone with network access can read files and public आपको इसे Enable कर देना है Save Changes और आप यहां से Back कर सकते हैं दोस्तों करने के बाद आप जाएए अपने Settings पर Settings पर जाने के लिए Windows प्लेस आई पर क्लिक कीजिए जैसा मैंने क्लिक किया जैसे यह आप Windows पर आ जाए आपको यहां पर Network and Internet पर क्लिक करना होगा जैसा ही आप क्लिक करेंगे आप यहां से देख सकते है Wi-Fi Cyber Phone नाम मैंने वासा रखा है तो मैंने यहां पर मैं पहले दिखा देता हूं आपको यह Connected है तो दोस्तो आपको इसी के प्रॉपर्टीस में जाना है प्रॉपर्टीस में जाने के बाद आपको Set as Metered Connection पर कर देना दोस्तों वरना यह आपका hotspot नहीं लेगा तो इसे बैक जा सकते हैं आप बैक जाने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं mobile hotspot आपको इसे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद जैसा आप यहां पर देख सकते हैं दिखा रहा है Share your internet with other devices जैसा आप में यहां पर क्लिक करता हूं और यह यहां पर on हो जाता है जब भी आप अपने दूसरे laptop में या अपने mobile में जाके चेक करते हैं तो आपको यह computer का wifi दिखाएगा ना कि जो आपने wifi कनेट किया है वह आपको desktop यहां पर rename कर सकते हैं आपका hotspot का नाम जो भी रखना चाहते हैं रख सकते हैं कुछ भी रख रहा हूं और यहां पर आप password भी रख सकते हैं जो भी आप रखना चाहते हैं और सेव करके आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों बिना किसी issues के आप एंजॉइ कर सकते हैं वाइपाई से होटपोट शेयर कर सकते हैं दोस्तों यहीं थी एक ट्रिक विंडोस में यहीं कमाल की ट्रिक दी हुई है आप इसे जाके यूटलाइज कर सकते हैं आप इधरनेट से अपने मुबाइल को या और भी पासवाट बताने हैं तो आप उसे जाके यूज कर सकते हैं दोस्तों बास वीडियो में इतना है जिकाल या पउस vaccine करना या सब्सक्राइब करना या सब्सक्राइब के यूदियो में तब तक के लिए जय हम